ओम सर्वमंगलम इति शुभम। Shree Siddhi चैनल आपका स्वागत करता है। आज का विषय है इन्दिरा एकादशी। पूर्व काल की बात है, महिष्मतीपुरी में इंद्रसेन नाम के राजा राज्य करते थे। वे धर्मपूर्वक प्रजा का पालन करते थे। उनका यश सब ओर फैला हुआ था। राजा इंद्रसेन भगवान विष्णु के परम भक्त और गोविंद के मोक्षदायक नामों का जप करते हुए समय व्यतीत करते थे और विधि पूर्वक अध्यात्म तत्व के चिंतन में संलग्न रहते थे। एक दिन राजा राजसभा में सुखपूर्वक बैठे हुए थे। इतने में ही देवर्षि नारद का आगमन हुआ। उन्हें आया देख राजा हाथ जोड़कर खड़े हो गए और विधि पूर्वक पूजन करके उन्हें आसन पर बैठाया। इसके बाद वे इस प्रकार बोले, हे मुनिश्रेष्ठ, आपकी कृपा से मेरी सर्वथा कुशल है। आज आपके दर्शन से मेरी संपूर्ण यज्ञ क्रियाएं सफल हो गई हैं। हे देवर्षि, अपने आगमन का कारण बताकर मुझ पर कृपा करें। तब नारद जी ने कहा कि हे राजन, एक बार मैं किसी कार्यवश यमराज से मिलने यमलोक गया। वहां यमदेव ने मेरा यथोचित सत्कार किया और आसन पर बैठाया। मैंने वहां तुम्हारे पिता को देखा, वे अत्यंत दुखी और पीड़ित थे। पूछने पर उन्होंने बताया कि हे देवर्षि, व्रत भंग होने के पाप कर्म से मैं यहाँ अत्यंत दुख उठा रहा हूँ। आप तो तीनों लोकों में भ्रमण करते हैं। सो हे महात्मन, यदि आप पृथ्वी लोक जाएं तो मेरे पुत्र इंद्रसेन से मेरा संदेश कहिए कि यदि वह इन्दिरा एकादशी का व्रत अनुष्ठान करके वह पुण्य कर्म मुझे समर्पित कर दे तो मैं इस दारुण दुख से छूट सकता हूँ। तो हे राजन, पुत्र होने के नाते तुम्हारा कर्तव्य है कि इन्दिरा एकादशी व्रत का अनुष्ठान कर उस पुण्य फल को अपने पिता को समर्पित कर उनका इस दारुण दुख से उद्धार करो। तब राजा इंद्रसेन ने कहा कि हे देवर्षि, आपकी आज्ञा का पालन होगा। तो अब हे भगवान, इन्दिरा एकादशी व्रत अनुष्ठान की विधि बताकर मेरा मार्गदर्शन करें। तब नारद जी बोले, हे राजन सुनो, मैं तुम्हें इस व्रत की शुभकारक विधि बतलाता हूँ। आश्विन मास के दसवीं तिथि को श्रद्धायुक्त चित्त से प्रातःकाल स्नान कर फिर मध्याह्न काल में एक समय भोजन कर रात्रि में भूमि पर शयन करें। रात्रि के अंत में निर्मल प्रभात होने पर नित्य क्रिया से निवृत्त होकर व्रत का संकल्प लें। प्रातः श्रीहरि का पूजन कर मध्याह्न काल में पितरों की प्रसन्नता के लिए सालग्राम शिला के सम्मुख विधि पूर्वक श्राद्ध करें तथा दक्षिणा से ब्राह्मणों का सत्कार कर उन्हें भोजन करावें। पितरों को दिए हुए अन्नमय पिंड को सूंघ कर विद्वान पुरुष गाय को खिला दे। फिर धूप और गंध आदि से भगवान ऋषिकेश का पूजन करके रात्रि में उनके समीप जागरण करें। तत्पश्चात सवेरा होने पर द्वादशी के दिन पुनः भक्तिपूर्वक श्रीहरि की पूजा करें। उसके बाद ब्राह्मणों को भोजन कराकर बंधु बांधवों, नाती और पुत्र आदि के साथ स्वयं मौन होकर भोजन करें। सो हे राजन, इस विधि से आलस्य रहित होकर तुम इन्दिरा एकादशी का व्रत करो। इस व्रत के पुण्य प्रभाव से न केवल तुम्हारे पिता बल्कि तुम्हारे पितरों की समस्त पीढ़ियां मुक्त होकर के वैकुंठ धाम को प्राप्त कर सकेंगी। देवर्षि नारद के बताए अनुसार राजा इंद्रसेन ने विधि पूर्वक इन्दिरा एकादशी का व्रत अनुष्ठान किया और उस पुण्य को अपने पिता को संकल्प द्वारा समर्पित कर दिया। इस प्रकार इन्दिरा एकादशी के पुण्य प्रभाव से राजा इंद्रसेन के समस्त पितरों का उद्धार हुआ। इस प्रकार इन्दिरा एकादशी के पुण्य प्रभाव से आप सभी का कल्याण हो। जय श्री राम।